बीस यूनिट सप्लाई करने के बाद दस लाख सतहत्तर हजार रुपया जारी हुए, बाकी उनचालीस यूनिट सप्लाई करनी बाकी थी। तो ये लोग रिश्वत के रूप में ये डॉक्टर जावेद खान ने कहा कि रिश्वत के रूप में हमको इसमें एक लाख साठ हजार रुपये चाहिए। हर बीस यूनिट के बाद आपको साठ साठ एक लाख साठ हजार एक लाख साठ हजार देने पड़ेंगे, क्योंकि हमारे को ज्वाइंट डायरेक्टर साहब को देने पड़ते हैं।
Udaipur ACB की टीम ने डूंगरपुर पशुपालन विभाग में ट्रैप की कार्रवाई की। टीम ने पशुपालन विभाग के जॉइंट डायरेक्टर, डॉक्टर और कंपाउंडर को एक लाख साठ हजार रुपए की रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। 20 बकरी बकरा यूनिट का बिल पास करने की एवज में रिश्वत की ये राशि ली गई थी। Udaipur ACB के डीएसपी हेरम जोशी ने बताया कि डूंगरपुर शहर की शास्त्री कॉलोनी के रहने वाले Messrs Vagad goat and poultry farm Padari के मैनेजिंग डायरेक्टर अभिषेक रावल ने सोमवार को शिकायत की। रावल ने बताया कि डूंगरपुर पशुपालन विभाग की ओर से 11 फरवरी 2022 को उनसठ गोट यूनिट यानी कि एक यूनिट में पांच बकरी और एक बकरा सप्लाई का टेंडर मिला था। प्रति यूनिट बावन हजार रुपए तय हुआ। आदेश में पोल्ट्री फार्म पादड़ी ने उनसठ यूनिट में से 20 यूनिट की सप्लाई कर दी थी। सप्लाई के बाद 21 फरवरी को विभाग ने करीब 10 लाख का भुगतान फर्म को कर दिया। पशुपालन विभाग के अधिकारियों ने प्रति यूनिट 8000 मतलब कि 20 यूनिट के लिए एक लाख साठ हजार रुपए रिश्वत मांगी। शिकायत की पुष्टि के बाद Udaipur ACB ने ट्रैप का जाल बिछाया। टीम ने सीनियर डॉक्टर जावेद खान को ब्रह्मस्थली घर पर एक लाख साठ हजार की रिश्वत की राशि लेते रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। आरोपी ने रिश्वत joint director doctor Upendra Singh Mehlawat के कहने पर लेना बताया। इसके बाद ACB ने परिवादी व डॉक्टर जावेद खान को डूंगरपुर पशुपालन विभाग के ऑफिस भेजा। जॉइंट डायरेक्टर ने यह राशि पशुधन सहायक अनिल भगोरा को देने को कहा। रिश्वत की राशि एक लाख साठ हजार रुपए लेते ही ACB ने रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। ACB ने joint director doctor Upendra Singh, doctor Javed Khan व कंपाउंडर अनिल भगोरा को गिरफ्तार कर लिया है।